वेलकम टू माय चैनल आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Use of such Use of such as Use of in such a way Such Such as In such a way का पर्योग कहा और कैसे करेंगे Let's start सबसे पहले हम लोग सच का पर्योग देखते हैं इसका मिनिंग क्या होता इसका पर्योग हम लोग कैसे करते हैं सच S-U-C-H सच मतलब होता है इस तरह का या तो ऐसा सच मिन्स होता है इस तरह का या तो ऐसा इसका बिनिंग हुआ मैं ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता हूँ I don't like such people Another example I have heard such a story Such a story मैंने इस तरह की कहानियों को सुना है Another example इसे लोगों इसे लड़कों से नफरत करती है तो सच का परियोग इस तरह का आतो ऐसा का मिनिंग में करते हैं For example, I don't like such people I have heard such a story She hates such boys Next जो परियोग है वो है such as Such as Such as Such as का मतलब होता है जैसे की जैसे की जैसे की या तो हम लोगों इसको कह सकते हैं उदाहरनता उदाहरनता देखिए Such as का मिनिंग होता है जैसे की या तो उदाहरनता For example I have many things I have many things I have many things Such as I have many things मेरे पास बहु सारे चीज़े हैं जैसे की Such as या कम्प्यूटर या लैप्टॉप या मोवाइल एट्सेट्रा तो Such as का परियोग जैसे की या तो उदाहरनता की रूप में करते हैं जैसे I have I have many things मेरे पास बहु सारे चीज़े हैं Such as जैसे की कम्प्यूटर लैप्टॉप मोवाइल इत्यादी एट्सेट्रा Such as का परियोग को जैसे की या तो उदाहरनता की रूप में करते हैं नेक्स्ट है इन सच्यवे इन सच्यवे इन सच्यवे का मिनिंग क्या होता है इन सच्यवे का मतला होता इस तरह से इस तरह से इस तरह से या हम लोग कह सकते हैं ऐसे इस तरह से या तो ऐसे इसको भी हम लोग सेंटेंस में परियो करके देखते हैं For example She Looked at me She looked at me In such a way In such a way That I felt She She liked me Sorry I felt That I felt She Liked me Liked Me She looked at me She looked at me She looked at me In such a way That I felt She liked me And She looked at me She looked at me She looked at me She looked at me इन शर्च यवे, यू टॉक इन शर्च यवे, दैट, आई कांट, आई कांट डिनाई यू, देखे, यू टॉक इन शर्च यवे, तुम एशा बोलते हो, कि मैं तुम्हारी बात काल नहीं सकता, यू टॉक इन सर्च यवे, दैट, आई कांट डिनाई यू, तुम एशा बोलते हो, कि मैं तुम्हारी बात को टाल नहीं सकता, तो, अस्टुडेंस, ये तीनों में कन्फूजन रगता है, इन तीनों का पर्योग को मैंने एक्जामपल के साथ बताया, कि हम सच का पर्योग, सच अज का पर्योग और इन सच अवे का पर्योग कैसे और कहां करेंगे, थैंक यू